CTET 2022 के लिए आवेदन करते समय यहाँ पर फोटो और सिग्नेचर आपको अपलोड करना है। इसको लेकर के बहुत से अभ्यर्थियों के मन में कन्फ्यूजन है कि उनका अपलोड ही नहीं हो पा रहा है या फिर उन्होंने गलत तरीके से सिग्नेचर या फिर फोटो अपलोड कर दिया, तो उस कंडीशन में क्या होगा। देखिए, अगर आपने ब्लू पेन से या फिर ब्लैक पेन से सिग्नेचर को अपलोड किया है तो इसको लेकर के बहुत से अभ्यर्थियों के मन में कंफ्यूजन है कि ब्लैक से करना है या फिर ब्लू से करना है। साथ ही साथ जिनका फोटो अपलोड नहीं हो पा रहा है उनको क्या करना है। देखिए, जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है उसमें फोटोग्राफ के लिए क्या क्राइटेरिया उसको क्लियरली मेंशन किया गया है। साथ ही साथ आपकी जो साइज़ है वो 10 से लेकर के 200 केबी के बीच में होनी चाहिए। अगर आप इन सभी क्राइटेरिया को फुलफिल नहीं करेंगे तो आपका अपलोड नहीं होगा, बार बार ये एरर देगा, ठीक है। तो उसको एक बार नोटिफिकेशन को क्लियरली आप पढ़िए, उसमें क्या-क्या मांगा गया है उसके अनुसार ही अपने फोटो को आपको एडिट करना होगा और उसके बाद जब आप अपलोड करेंगे तो आपका अपलोड हो जाएगा। इसके बाद से अभ्यर्थियों के मन में जो डाउट था कि सिग्नेचर ब्लू पेन से कर दिया क्या होगा, कोई दिक्कत नहीं है, आप ब्लू से करिए ब्लैक से करिए कोई दिक्कत नहीं है। ब्लैक से इसलिए मांगा जाता है कि ताकि जब वो स्कैन किया जाता है तो वो उभर करके कंट्रास्ट मतलब कि एक तरीके से अच्छे से स्कैन हो पाए, इसलिए black pen black ink pen से मांगा जाता है। अगर आपने ब्लू से भी कर दिया तो भी आपको घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है, आपका हंड्रेड प्रतिशत सही है, आपका एडमिट कार्ड आएगा, आप परीक्षा भी देंगे, कलर से कोई दिक्कत नहीं है। ब्लैक सिर्फ और सिर्फ इसलिए बोला जाता है ताकि वो अच्छे से स्कैन हो पाए, ठीक है। दूसरा अभ्यर्थियों के मन में ये प्रश्न था कि जिनका गलत फोटोग्राफ अपलोड हो गया उनका क्या होगा। तो देखिए, गलत फोटोग्राफ अपलोड होने के कंडीशन में कई बार क्या होता है कि सीबीएसई बोर्ड के द्वारा <clears throat> अगर उनको ये लगता है कि आपके द्वारा जो फोटो अपलोड किया गया वो सही नहीं है, यानी कि ब्लर है या फिर कुछ क्राइटेरिया को फुलफिल नहीं कर रहा है, तो बाद में आपको एक मैसेज के जरिए और ईमेल के जरिए सीबीएसई बोर्ड आपको अवगत कराता है कि आप अपने फोटोग्राफ को फिर से अपलोड करिए। और इनकेस बावजूद इसके अगर, क्योंकि सीबीएसई बोर्ड को ये थोड़ी पता है कि मान लीजिए आपने किसी दूसरे का फोटो गलती से अपलोड कर दिया तो उसे थोड़ी पता है कि आपका है या नहीं, वो सिर्फ ये देखेगा कि ब्लर है या फिर सही से फोटो है या नहीं, बस वो देखेगा और उसके बाद से नोटिफिकेशन भेजता है आप पुनः अपलोड करने के लिए। लेकिन अगर दूसरे का आपने अपलोड कर दिया तो फिर आपको ही एक्शन लेना पड़ेगा। इसके लिए सीबीएसई की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाइए, वहाँ पर आपको एक कॉन्टैक्ट अस में उनका मेल आईडी दिया गया है, उस पर आप मेल करिए कि हमारा किसी दूसरे का फोटो अपलोड हो गया, वो आपके लिंक को पुनः एक्टिवेट कर देंगे ताकि आप अपने फोटोग्राफ को फिर से एडिट कर पाएंगे, ठीक है। और इन कंडीशन अगर आप मेल नहीं करेंगे तो आपका लिंक एक्टिवेट ही नहीं होगा कि आप फोटो को चेंज कर पाएंगे, ठीक है। तो अगर आपका ब्लर है या फिर कुछ ऐसा कुछ था जिसकी वजह से सीबीएसई बोर्ड को लगता है कि इसका फोटो री अपलोड होना चाहिए, तो वो खुद आपको नोटिफाई करेंगे। और अगर आपने किसी दूसरे का अपलोड कर दिया और वो फोटो क्राइटेरिया में था, मतलब कि बिल्कुल साफ स्पष्ट और ब्लर नहीं है, तो सीबीएसई बोर्ड आपको मौका नहीं देगा। आपको पर्सनली मेल करके उनको अवगत कराना होगा कि गलतीवश आपने दूसरे का फोटो अपलोड कर दिया और इसलिए आपको पुनः एक बार मौका दिया जाए अपने फोटोग्राफ को अपलोड करने के संदर्भ में, तो वो आप बैकएंड से आपके लिंक को एक्टिवेट कर देंगे, आप अपने फोटोग्राफ को चेंज कर पाएंगे। उम्मीद करता हूँ आपके डाउट काफ़ी हद तक क्लियर हुए होंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।